हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में मैं एक मीटर कपड़े में से पफ स्लीव्स के साथ फुल ब्लाउज़ को कैसे कटिंग करना है वो मैं इस वीडियो में आपको सिखाऊंगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ब्लाउज़ को बनाने के लिए मैंने बनारसी सिल्क फैब्रिक लिया है और साथ में मैंने एक मीटर का ही लाइनिंग यानी कि अस्तर का कपड़ा लिया है। सबसे पहले हम कटिंग करेंगे लाइनिंग के ऊपर। सो लाइनिंग का इस साइड पर ओपन वाला साइड है और मेरे तरफ मैंने जॉइंट वाला साइड को रखा है। कटिंग करने के लिए सबसे पहले ऊपर से एक सीधी लाइन ड्रॉ करना है इस तरह से, जिससे नीचे का कपड़ा बिल्कुल सीधा रहे। अब जितने भी आपको लेंथ चाहिए उससे एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर आपको निशान लगाना है। जैसे कि मैं पंद्रह इंच का ब्लाउज़ बना रही हूँ, उसमें मैंने एक इंच बढ़ाकर सोलह इंच पर निशान लगा लूँगी। Then सीधी लाइन ड्रॉ कर लेना है। अब पहले मैं यहाँ पर बैक पार्ट की कटिंग कर रही हूँ। ऊपर की तरफ मैं बोट नेक बनाऊंगी, इसके हिसाब से मैंने शोल्डर लिया है सात इंच, तो सात इंच पर यहाँ पर मैं निशान लगा लूँगी। अगर आप कोई और डिज़ाइन बना रहे हैं तो उसके हिसाब से आप शोल्डर लीजिए। यहाँ पर मैं बोट नेक बना रही हूँ और ये बैक पार्ट है। बैक पार्ट में मैं हुक नहीं बनाऊँगी, इसलिए उसके हिसाब से मैंने सात इंच पर निशान लगा लिया है। अब साथ में आर्मोल के लिए भी निशान लगा लेना है सात इंच पर। अब दोनों निशान को अच्छे से मिलाकर सीधी लाइन ड्रॉ कर लेना है। अब चेस्ट के लिए निशान लगाना है, जैसे हम नॉर्मली लगाते हैं। चेस्ट का जो टोटल होता है उसका चौथा भाग पर निशान लगाना है और उसके साथ सिर्फ आप एक इंच का मार्जिन लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हमें कपड़े को बचाना है जितना हो सके, तो इसलिए आप सिर्फ एक इंच का मार्जिन लीजिए। अब सेम हमें नीचे कमर की चौथा भाग पर भी निशान लगाना है, उसके साथ एक इंच का मार्जिन, एक इंच और एक्स्ट्रा लेना है बैक पार्ट में प्लेट्स लगाने के लिए। अब हम ऊपर से दोनों लाइन को बस इस तरह से मिला देंगे। ये देखिए, अब इस लाइन को मिलाने के बाद ऊपर से हमें आर्म होल का शेप को भी ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पर आप इसे हाथ से भी बना सकते हैं। इस तरह से आर्म होल का शेप मैं दे दूँगी। देखिए, शेप देने के बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ डाउन करना है। ये देखिए, यहाँ पर बहुत ही कम हल्का सा बस डाउन कर देना है नीचे की तरफ, इस तरह से ड्रॉ करना है। इसके बाद नीचे जो कमर वाली लाइन है वहाँ पर भी थोड़ा सा ऊपर की तरफ हल्का सा गुलाई देना होता है इस तरीके से। Then arm hole की साइड पर थोड़ा सा डाउन करना है और बाद में इसकी कटिंग कर लेनी है। तो बैक पार्ट की कटिंग करने के बाद फ्रंट पार्ट की कटिंग करना होता है। तो ब्लाउज़ को मैं फ्रंट से ओपन बनाऊंगी, यानी कि फ्रंट में हुक लगाऊंगी, इसलिए कपड़े की जो ओपन वाली साइड होती है, जो खुली वाली साइड होती है, वहाँ से हमें फ्रंट पार्ट की कटिंग करना होता है। तो यहाँ से आधा इंच अंदर की तरफ एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेना है और उस लाइन के ऊपर बैक पार्ट की जो जॉइंट वाली साइड है उसे रखना है। देखिए, बैक पार्ट को इस तरह से रखना है।
ये देखिए, और एज इट इज़ मार्किंग कर लेना है, जो कि मैंने कर लिया है। ये देखिए, अब यहाँ पर मार्किंग के ऊपर से कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पर फ्रंट में जो आर्मोल में गुलाई गहराई देना होता है वो मैं अब बाद में दूंगी, अभी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से मैंने फ्रंट और बैक पार्ट की कटिंग कर लिया है। अब यहाँ पर स्लीव्स की कटिंग करने के लिए बैक पार्ट लेना है और बैक पार्ट की आर्मोल को मेज़र करना है। तो इस तरह से इंची टेप को रखेंगे, इस तरह से देखेंगे टोटल कितना आ रहा है। तो टोटल यहाँ पर मेरा आ रहा है नौ इंच। तो इसी तरह से स्लीव्स का आर्मोल भी हम नाइन इंच रखेंगे। तो अब हमें स्लीव्स का भी कटिंग कर लेना है। तो जितना भी आपका बचा हुआ लाइनिंग यानी कि अस्तर है उसे लेना है। तो देखिए ये मेरा बचा हुआ अस्तर है। तो अस्तर की एक साइड ओपन साइड होगा और एक साइड जॉइंट साइड होगा। तो जॉइंट वाली साइड से ही सारे मार्किंग करना है। सबसे पहले नीचे से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेना है। तो मैं जो पफ स्लीव्स की कटिंग करने जा रही हूँ उसकी लेंथ मैं एल्बो तक रख रही हूँ। तो नॉर्मली एल्बो तक लेंथ 10 या 11 इंच का होता है। तो मैं 10 इंच का स्लीव्स बनाऊंगी। तो कटिंग कैसे करना है, नॉर्मली जो एल्बो लेंथ का पफ स्लीव्स होता है उसमें नीचे की तरफ चार या पाँच इंच चौड़ा एक बॉर्डर लगा हुआ होता है, जिसके लिए स्लीव्स बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर स्लीव्स को दोनों अलग अलग पार्ट में कटिंग करना है। पहले से सोच लेना है कि कितना इंच का आप बॉर्डर लगा रहे हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर चार इंच का बॉर्डर लगाऊंगी तो इसलिए दस इंच लेंथ में से चार माइनस कर देना है, तो रह जाता है छः इंच। तो छः इंच पर यहाँ पर निशान लगा लेना है, देखिए। और अब यहाँ पर क्या करना है, छः इंच पर निशान लगाने के बाद आपको एक इंच एक्स्ट्रा और ले लेना है, तो हो जाएगा सात इंच। तो एक इंच मैंने एक्स्ट्रा क्यों लिया है, आधा इंच नीचे से फोल्ड हो जाएगी और आधा इंच ऊपर से फोल्ड हो जाएगी जब हम स्लीव्स को जॉइंट करेंगे। और दोनों स्लीव्स को एक साथ में ही कटिंग कर लेना है, तो उसके लिए ऊपर की तरफ भी निशान लगा लेना है सात इंच का, और दोनों जगह पर ही निशान को मिला लेना है। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद पफ स्लीव्स बनाने के लिए अगर आप ज़्यादा प्लेट्स लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर जॉइंट वाला साइड की तरफ से आप चार इंच पर निशान लगाइए, और अगर आपको ज़्यादा नहीं चाहिए, नॉर्मल चाहिए, तो उसके लिए आप तीन इंच पर निशान लगाइए, लेकिन ये आपको जॉइंट वाला साइड की तरफ से लगाना है। ये देखिए इस तरह से तीन इंच पर नीचे की लाइन पर भी लगाना है और ऊपर की लाइन, दोनों लाइन पर तीन इंच पर निशान लगाना है। देन ये तीन इंच का बॉक्स छोड़कर स्लीव्स आर्मोल नाइन इंच पर निशान लगा लेना है, दोनों तरफ नीचे और ऊपर, इस तरह से जितना भी आपका आर्मोल आएगा। अब इसके बाद नीचे जो स्लीव्स का राउंड के लिए निशान लगाना होता है उसके लिए लगा लेंगे। जैसे कि स्लीव्स का राउंड मेरा ग्यारह इंच है तो उसका आधा साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा लेंगे, लेकिन सामने जो तीन इंच का मैंने बॉक्स बना लिया है उसे छोड़कर लगाना है, इस बात का ध्यान रखना है। देन ऊपर से तीन या साढ़े तीन इंच डाउन कर लेना है इस तरह से। उसके बाद स्लीव्स आर्मोल का शेप देना है, ये देखिए इस तरह से।
देन साइड से जॉइंट कर लेना है और इसके बाद कटिंग भी कर लेना है। तो यहाँ पर दोनों स्लीव्स का आर्म होल सेम नहीं भी आ सकता है, लेकिन उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाद में इसे हम कट करके ठीक कर लेंगे। तो यहाँ पर दोनों स्लीव्स का आर्म होल हमने अलग अलग ड्राइंग किया है, इसलिए सेम नहीं भी आ सकता है। तो इस तरह से एक के ऊपर एक रखना है और स्लीव्स का आर्म होल को एक जैसा कटिंग कर लेना है। देन चार इंच का जो बॉर्डर है उसे बचा हुआ अस्तर में से ही कटिंग करना है, लेकिन जब मैं इस स्लीव्स को बनाऊंगी यानी कि स्टिचिंग करूंगी उस टाइम पर मैं आपको बताऊंगी कि इस बॉर्डर को कैसे कटिंग करना है। तो इसलिए यहाँ पर मैंने आपको नहीं दिखाया है। तो अब जो है मेन कपड़ा लेना है और उसके ऊपर भी कटिंग कर लेना है। तो जैसे मैंने अस्तर को रखा था वैसे ही मेन कपड़े को भी रखना है और इसके बाद अस्तर वाली कटिंग को लेना है और मेन कपड़े के ऊपर रखना है। ध्यान रहे कि फ्रंट साइड जो है वो कपड़े की खुली वाली साइड की तरफ रखना है, जैसे कटिंग किया था वैसे ही रखना है। तो इस तरह से दोनों पार्ट को रखना है। देन नीचे की साइड पर स्लीव्स को भी रखना है, अच्छे से चेक करते हुए मिलाकर रखना है, क्योंकि यहाँ पर हमें कपड़े को बचाना है, क्योंकि बचे हुए कपड़े से ही हमें स्लीव्स का बॉर्डर को भी कटिंग करना है। और अगर कपड़ा एक्स्ट्रा होता है तो उसमें आप लटकन वगैरह भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर इतना सा मेरा बचा हुआ कपड़ा है, एक मीटर कपड़े में हमारा सारा कटिंग हो चुका है। तो इस वीडियो में मैंने कटिंग दिखाई है और दूसरे वीडियो में मैं इस ब्लाउज़ की स्टिचिंग भी आपको दिखाऊंगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस ब्लाउज़ को रेडी करने के बाद इसका लुक कैसा आता है वो मैं इंस्टाग्राम पे शेयर करूँगी। तो अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, आप मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर लीजिए। सो, अगर आपके पास एक मीटर से भी कम कपड़ा होता है तो आप इसी तरीके से कटिंग करके पफ स्लीव्स बना सकते हैं। सो आई होप आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया है तो कमेंट पर मुझे लिखकर ज़रूर बताइए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में।